नमस्कार दोस्तों, मैं योगेश Yogesh Technical में आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कॉपर और Aluminium के जॉइंट को आसानी से कैसे लगाएं। दोस्तों इस जॉइंट को लगाना बिल्कुल आसान है। कुछ आसान से टिप्स को फॉलो करके आप इस जॉइंट को आसानी से लगा सकते हो। इसमें ऐसी कोई डरने वाली बात नहीं होती, सिर्फ इसमें आपको पेशेंस और उस टेक्निक का ज्ञान होना चाहिए जिसके द्वारा हम इस जोड़ को आसानी से लगा सकते हैं, क्योंकि यह जोड़ हमें कहीं ना कहीं हमारे काम को बाधित करता है। अगर फ्रिज का कोई टांका लीक हो जाता है तो भी हमें वहाँ पर ये जोड़ लगाना पड़ता है और कई जगह इस जोड़ का इस्तेमाल किया जाता है। तो दोस्तों वीडियो में देखते हैं कैसे लगाएं।
Yogesh Technical को Subscribe करें और bell icon को प्रेस करें यूज़फुल वीडियो देखने के लिए।
तो दोस्तों आज हम इस वीडियो में एक फ्रीजर जो पुराने मॉडल का है उसमें कॉपर और Aluminium के जॉइंट को लगाएंगे। सबसे पहले आप उसके ऊपर जो भी इंसुलेशन लगा हुआ है प्लास्टिक का, उसे आप आसानी से साफ़ कर लीजिए और सरफेस को थोड़ा साफ़ कर लीजिए। अगर वहाँ पर ऑयल आया हुआ है तो आप उस ऑयल को भी साफ़ कर लीजिए, चाहे आपको उसको साफ़ करने के लिए किसी कपड़े या सर्फ के पानी से भी आप उसको साफ़ करके सुखा सकते हैं, क्योंकि वहाँ पर साफ़ सफाई होना अति आवश्यक है। और जैसे भी आप जॉइंट को लगाएंगे उसमें आपकी एक्यूरेसी होनी चाहिए। इस जॉइंट को लगाते हुए हम इस पर ज़्यादा टाइम व्यर्थ नहीं गंवा सकते, यानी कि आपको जो भी करना है बिल्कुल वो एक्यूरेट टाइमिंग पर ही करना है, तभी यह जॉइंट आपका परिपक्व लग पाता है। सबसे पहले हमें पाइप को काटेंगे। जहां तक कॉपर की पाइप आई हुई है Aluminium पाइप के अंदर, उसे आगे से काटेंगे, क्योंकि अगर हम नज़दीक से काटेंगे तो वहाँ पर जो Aluminium का जो पाइप है वो पतला पड़ जाता है। इसलिए आप पाइप को थोड़ा सा जहाँ तक कॉपर की पाइप आई हुई है उससे आगे से काटिए और फिर उसके बाद आप देखिए कि Aluminium की पाइप का बोर कितना बड़ा है। अगर आपको ये लगता है कि हमें यहाँ पर एक बटे चार की पाइप का साइज इसके ऊपर लगाएंगे तो आपको स्विच करना पड़ेगा, अदरवाइज आप तीन सोलह की पाइप इस पाइप के अंदर डालकर आसानी से भी आप Brazing कर सकते हैं, क्योंकि इसका हम स्विच नहीं करेंगे Aluminium की पाइप का, कॉपर की पाइप का ही स्विच करेंगे। लेकिन यहाँ पर आपको ध्यान देने वाली बात यह है कि ये Capillary का जॉइंट है तो हम यहाँ पर तीन सोलह की पाइप डाल सकते हैं। हाँ, अगर यहाँ पर सेक्शन वाली पाइप होती, जैसे परली साइड वाली पाइप है, तो आपको एक बटे चार की पाइप का ही स्विच करना पड़ता और तभी वो आप उस पर Brazing कर सकते हो। लेकिन यहाँ पर हम Capillary वाले पॉइंट पर आप Brazing कर रहे हैं तो आप तीन सोलह की पाइप लगा सकते हैं। Aluminium की आप रोड देख सकते हैं। आपको अच्छी उच्च क्वालिटी वाली Aluminium की रोड चाहिए जो आपके टाके को बिल्कुल साफ सफाई से और बिल्कुल एक्यूरेसी से लगाएगी, क्योंकि इनमें रोड की क्वालिटी भी मान्य होती है। तो दोस्तों अब हम Brazing करेंगे कॉपर टू Aluminium की। इसमें जो चीज़ ध्यान देने वाली बात है, आप जब वीडियो देखेंगे तो आप वो चीज़ समझ जाएंगे, लेकिन मैं फिर भी आपको बताने की पूरी कोशिश करूंगा कि आपको ये Brazing करते हुए किन किन पॉइंटों पर ध्यान देना अति आवश्यक है। तो वीडियो में ध्यान से देखिएगा, कोशिश कीजिएगा कि आप इस वीडियो पर को देखते हुए उस चीज़ को समझने की कोशिश कीजिएगा, ताकि मेरे बताने से पहले ही वो चीज़ आपको समझ आ जाए।
और दूसरी बात ये कि इस Brazing में आपको सिर्फ एक बार ही अगर Brazing करने में कामयाब हो जाते हैं तो आपका टाका सक्सेसफुल हो सकता है। अगर आप इस पर बार बार Brazing करेंगे तो उसमें गलतियों के चांस बढ़ जाते हैं। इसलिए पाइप को थोड़ा अच्छा अंदर तक डालिए ताकि अगर हम बार बार Brazing करें और हमारा जो Brazing का लिक्विड है वो अंदर जाकर हमारे इस पाइप को ब्लॉक ना कर दे। देखिए दोस्तों, आप वीडियो पर फोकस कीजिएगा, ध्यान से वीडियो को देखिएगा कि किस टेक्निक को यूज़ करके टेक्नीशियन इसको ब्रेज कर रहा है। फिर भी मैं आपको बताता हूँ, आप कॉपर वाली पाइप पर ध्यान दीजिएगा। जो टेक्नीशियन है वो कॉपर वाली पाइप को गर्म कर रहा है ज़्यादा, ना कि जॉइंट वाले हिस्से को, क्योंकि Aluminium का जो टेम्परेचर है वो जल्दी गर्म हो जाता है। आप कॉपर की पाइप को ध्यान से देखिए, बिल्कुल लाल हो गई है। हमें कॉपर की पाइप को ही ज़्यादा गर्म करना है और गर्म होते ही आप उस पर हल्के से Brazing चारों तरफ घुमाएंगे तो टाका उसी टाइम लग जाता है। देखिए बिल्कुल थोड़ी सी ही सेकंडों में ये टाका बिल्कुल लग गया है। आप ध्यान से देख सकते हैं सारी तरफ माल फैल चुका है। आपको कॉपर की पाइप को गर्म करना है, Aluminium की पाइप को गर्म नहीं करना है, तभी ये टाका सक्सेसफुल हो पाएगा। उसके बाद आपको ध्यान से टाके का निरीक्षण करना है, क्योंकि जो Aluminium का लिक्विड होता है उसमें कुछ दरारें रह जाती हैं। आपको अच्छी तरह से निरीक्षण करके ही टाके को फाइनल करना है। अगर आपको ये लगता है कि हाँ इसमें कुछ दरार रह गई है तो आपको दोबारा से Brazing करनी पड़ेगी, वो भी मैं आपको आगे वीडियो में दिखाऊंगा। लेकिन कोशिश कीजिए कि आप पहली ही बार में उस टाके को बिल्कुल मजबूती से लगाएं, नहीं तो बार बार अगर आप Brazing करेंगे उसमें टाँकों जो हमारी Brazing है उसमें गलतियों के चांस बढ़ जाते हैं और हमारा टाका लीक होने की संभावना भी बढ़ जाती है। इसके लिए आप इसमें प्रेशर देकर भी आप चेक कर सकते हैं। देखिए दोस्तों, उसमें कुछ हल्का सा मिस पॉइंट रह गया था, हम दोबारा से उसको क्लियर कर रहे हैं। मैं आपको फिर बताना चाहता हूं कि आपको कॉपर की पाइप को गर्म करना है नज़दीक से, जहां पर हमारा जॉइंट है, और आपको सिर्फ कॉपर की पाइप पर ही Aluminium की राड चारों तरफ घुमानी है। Aluminium की जो राड है वो अच्छ-, अच्छी क्वालिटी की होनी चाहिए। देखिए इसमें कुछ थोड़ी सी त्रुटि रह गई थी, उसे हम दोबारा से फिर क्लियर कर रहे हैं और उस त्रुटि को भर रहे हैं, क्योंकि जो Aluminium का जो लिक्विड है उसमें दरारें कुछ रह जाती हैं, वो माल अच्छी तरह से मिल नहीं पाता। इसलिए आपको ये बात ध्यान में रखनी है कि आपको कॉपर की पाइप को ही गर्म करना है। धन्यवाद दोस्तों।